जुड़ चुके हैं। जय प्रताप सिंह, आपका बहुत बहुत स्वागत है सर। तो एक तरफ से जहां इस खबर पर स्वास्थ्य मंत्री लगातार फोन काटते हुए नजर आए, शहबाज जय प्रताप सिंह जुड़े थे, लेकिन कहीं ना कहीं उन्होंने इस बयान को जरूरी नहीं समझा, इस खबर पर बयान देना, इसलिए उन्होंने फोन काट दिया। लेकिन ये जरूरी हो जाता है कि उनको भी समझने की जरूरत है कि इस समय जो कोरोना काल चल रहा है उसमें वेतन विसंगतियां बढ़ा है और वहीं चिकित्सा कंपनी के द्वारा जिस तरह से लगातार नए कर्मचारियों की भर्ती की खबरें सामने आ रही है, उससे ही गुस्सा है कर्मचारी, तो वो चीजों को सुधार क्यों नहीं किया जा रहा है?
मैं अभी आपको बताया जैसे कि ambulance सेवा में जो कर्मचारी जो लगे हुए हैं, जो अपनी सेवा लगातार दे रहे हैं, चाहे कोरोना काल का जब दूसरी लहर का बहुत बुरा दौर जब पूरे प्रदेश में देखा गया, तब भी वो अपनी अपने पूरी लगन से काम कर रहे थे, अपनी जान जोखिम में डाल के काम कर रहे थे। तो ऐसे में उनकी ये मांग कहीं ना कहीं पूरी तरीके से वाजिब है। ऐसे में सरकार को अपनी तरफ से पहल करनी चाहिए थी, उनसे बात करनी चाहिए थी, क्योंकि जिस तरीके से लगातार वो हड़ताल पर हैं और अपनी मांगों को सामने सरकार के सामने रख रहे हैं, उनका साफ तौर पर यही कहना है कि जो जो सैलरी उनकी बकाया है पहले आप उसका भुगतान भुगतान करें। साथ ही उनकी ये भी एक मांग है कि जिन कर्मचारियों को बिना नोटिस के निकाल दिया जा रहा है, क्योंकि सरकार की तरफ से ये जो टेंडर की पॉलिसी है वो कहीं ना कहीं अंदर खाने में ही मिली भगत के चलते एक कंपनी से दूसरी कंपनी को दे दी दे दी जाती है।
तभी बचाव हो रहा है शहबाज खान, इसीलिए हमने जोड़ने की कोशिश की, बात करने की कोशिश की कि क्यों एफ I R दर्ज की जाएगी जब आप मांगों को नहीं मान रहे हो। और ये मांगे जायज है, ये मांगे अगर नाजायज हैं भी तो भी आपको बात करने की आवश्यकता पड़ जाती है कि कहीं ना कहीं आपको समझाने की जरूरत है। शहबाज, आपको आवाज आ रही है?
जी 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 आ रही है बिल्कुल। तो कहीं ना कहीं देखिए बिल्कुल समझाने की जरूरत है, क्योंकि जिस तरीके से नई कंपनी जो आ रही है वो अपने कर्मचारियों को जो उनके उनके परिचित हैं या या यूं कह लें जो नए कर्मचारी हैं उनको उनको रखने का प्रयास कर रही है। क्योंकि देखिए दूसरी लहर या कोरोना का जो प्रकोप देखने को मिला, कहीं ना कहीं रोजगार भी लोगों का छिना, ऐसे में कई लोग बेरोजगार भी घूम रहे हैं, तो वो कम सैलरी या कम मानदेय पर भी काम करने को तैयार हैं। ऐसे में कंपनियां जो होती हैं, प्राइवेट कंपनियां जो टेंडर उठाती हैं, वो अपना फायदा सोचती हैं और कम मानदेय मानदेय पे काम करने वाले कर्मचारियों को हायर करती है और उन्हीं से काम करवाती है। और ये सारी जो कंपनियां होती है वो ये भी ये भी नहीं ध्यान देती है कि जो ambulance सेवा कई दिनों से एक सौ दो और एक सौ आठ में अपनी सेवा दे रहा था, वो कितने सालों से दे रहा था, उस उस परिवार की कितने कितने लोग जुड़े थे, कितने कितनों की रोजी रोटियां जुड़ी थी। तो अचानक से इस तरीके से किसी को निकाल देना बिना किसी, किसी नोटिस के, तो कहीं ना कहीं एम्बुलेंस चालकों का हड़ताल पे जाना लाजमी है। ऐसे में सरकार को अपनी तरफ से पहल करनी चाहिए थी। इस बल्कि इस तरीके के जो शाही फरमान जारी कर दिया गया कि अगर इस तरह की कोई अप्रिय घटना होती है या किसी की मौत होती है एम्बुलेंस एम्बुलेंस की गैर मौजूदगी में, तो ऐसे में चालक के खिलाफ जो है वो एफ I R दर्ज होगी।
बिल्कुल, लेकिन वेतन ना मिलना और वेतन विसंगतियां लगातार होना, साथ ही साथ मांग है उनकी कि जो वादे किए गए थे कि कोरोना काल में अगर कोई कर्मचारी की कोरोना के दौरान पर अपनी सेवाएं देते हुए मृत्यु होती है तो उनको मानदेय दिया जाएगा, उनको मदद की जाएगी, धनराशि दी जाएगी, लेकिन उसका भी अभी तक कोई नजर नहीं आ रहा किसी तरह से। तो ऐसे पे ये जरूरी हो जाता है कि आप मांगों को सुने और उसका स्पष्टीकरण दें। हालांकि ये एफ I R दर्ज करने की बात सिरे से गलत है। हालांकि जो परिजन है वो शहबाज बिल्कुल हम कह रहे हैं कि परेशानियों का उनको झेलना पड़ रहा है, लेकिन ये मांगे जायज है।
जी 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 बिल्कुल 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 मांगे जायज़ है उनकी। और आ, मैंने आपसे अभी पहले भी ये बात बोली थी कि एम्बुलेंस की जो ना पहुंचने की जो खबरें सामने आती रहती हैं, उत्तर प्रदेश में स्वास्थ्य सेवा किस कदर बदहाल है, इसकी तस्वीरें हम लोगों ने जो दूसरी लहर थी कोरोना की उसमें देखी कि, कि बिना किसी तैयारी के एक जंग लड़ रहे थे, एक अदृश्य बीमारी जो ना दिखने वाली बीमारी है उसके खिलाफ एक जंग लड़ रहे थे और बिना किसी हथियार के, क्योंकि अस्पतालों में ना तो ऑक्सीजन पर्याप्त मात्रा में थी, ना तो एम्बुलेंस एम्बुलेंस कर्मचारी पर्याप्त मात्रा में थे, तो ऐसे में ना तो लोग अस्पताल पहुंच पा रहे थे, ना अस्पताल जो पहुंच भी रहा था तो ऑक्सीजन की इतनी ज्यादा राशि मांगी जा रही थी कि आम आदमी उसको अफोर्ड ही नहीं कर पा रहा था जिस तरीके से।
बिल्कुल शहबाज खान, ये लगातार अस्पताल जो कर्मचारी हैं वो ये लगातार कह रहे हैं कि नई भर्ती में कई अनियमितताएं हैं, अनुभव होने के बावजूद भी कर्मचारियों को लाभ नहीं दिया जा रहा है। तो इस तरह की जब परेशानियां कर्मचारी झेलते हैं तो ये जरूरी हो जाता है कि आप उनसे एक बार वार्ता करें, संवाद करें, उसके बाद इस तरह का कोई कठोर कदम उठाए। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो लगातार स्वास्थ्य कर्मी जो है, एम्बुलेंस कर्मचारी, वो अपनी सेवाओं को बहाल करके बैठे हुए हैं, क्योंकि उनका साफ तौर पर कहना है कि जब तक उनकी मांगों को पूरा नहीं किया जाएगा तब तक वो अपनी सेवाएं दोबारा से शुरू नहीं करेंगे, जिसको लेकर परेशानियां हो रही हैं, जिसको लेकर जो पीड़ित है वो ज्यादा परेशान हो जाते हैं उनको, क्योंकि एम्बुलेंस नहीं मिल पा रही है तो लोग मजबूर है अपनी गाड़ी से, निजी वाहनों से या जो भी सहारा उन्हें मिल रहा है उससे अस्पताल तक अपने मरीजों को पहुंचा रहे हैं। वो इस पर ही योगी सरकार सख्त हुई है और उन्होंने साफ तौर पर कहा है कि इस बीच अगर किसी भी मरीज की या मौत होती है तो उस पर सीधे तौर पर जो कर्मचारी हैं उन पर एफ I R दर्ज की जाएगी। फिलहाल के लिए बस इतना ही, फिर हाजिर होंगे, तब तक के लिए आप देखते रहिए prime tv.